आप लोगों ने अक्सर एक चीज नोटिस किया होगा, जब भी घर बन रहा है तो बहुत सारे लोग m sand यूज करते हैं और बहुत सारे लोग river sand, यानी natural sand and artificial sand, दोनों में कौन सी बेहतर है आपके घर के लिए, ये आप समझने में कई बार कई बार बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। पर आपको ये समझ नहीं आता कि अब हमें लगाना कौन सा है हमारे घर में। तो चिंता मत कीजिए, ये वीडियो आप ही के लिए है और आपके लिए मैं पूरी डिटेल बनाऊंगा। इस वीडियो में सारी जानकारी आपको मिलने वाली है, हर एक चीज कि आपको m sand यूज करना है या फिर आर्टिफिशियल, कौन सा कौन सी जगह में फायदेमंद है।
यहाँ पर जो मटेरियल बन रहा है वो है river sand का। अब मैं आपको बताऊंगा, ये हैं आपके सामने जो दिख रही हैं वो आर्टिफिशियल sand. आर्टिफिशियल यानी m sand, ये है आपकी river sand जो नदी से निकलती, जिसे आप रेत या फिर बालू कहते हैं। यहाँ पर देखिए, ये है आपकी m sand या फिर स्टोन क्रश sand भी कहते हैं इसे, जो कुछ इस तरीके की रहती है, यानी गिट्टियों के टुकड़ों से बनती है। ये है आपकी नदी से निकलने वाली, जो कि आपको हाथों में ये दिख रही है कि इसमें हर एक तरीके के छोटे बड़े सभी पार्टिकल होते हैं। अब यहाँ पर ये दोनों दिखाई दे रही है, देख सकते हैं आप दोनों में क्या डिफरेंस है, ये भी आप समझेंगे अभी इस वीडियो में। ये आपके सामने दोनों हो जाती है, एक का कलर काला है और एक का लगभग आपका थोड़ा सा स्काई जैसे आप लेके चल सकते हैं इसे, मिट्टी के आकार का। यहाँ पर आपको काले कलर की जो दिख रही है वो है stone dust या m sand, और इसके पीछे जस्ट जो दिखाई दे रही है वो है river sand, जिसे हम natural sand कहते हैं, stone dust जिसे हम आर्टिफिशियल sand कहते हैं। देखिए घर में आपको कौन सी लगाना चाहिए, ये बड़ा विशेष और इम्पोर्टेंट विषय है। घर में अगर आप नदी की रेत लगाते हैं उसमें सभी पार्टिकल होते हैं, हर तरह के होते हैं, तो उसकी जुड़ाई आपकी बहुत अच्छी होती है। अगर आप जुड़ाई कर रहे हैं तो नदी की रेत लगाएं, river sand लगाएं। अगर आप कंक्रीट का वर्क कर रहे हैं तो उसमें आप इसे यूज़ कर सकते हैं, सामने जो काले कलर की दिखाई दे रही है आपकी m sand. जुड़ाई में इसे अगर आप ना यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि इसके पार्टिकल सही नहीं होते हैं जो आपको पूरे डेंस बना दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और।